सब्द भी एक बोजन है, बोलने से पहले चक लीजिए, स्वैंग को अगर अच्छा ना लगे, तो दूसरे को मत परोशिए, ढोंग की जिन्दगी से बेतर है ढंग की जिन्दगी, जब किसी का गुन दिखाई दे, तो मन को कैमरा बना लो, और जब किसी का अवगुन काईना बना लो, जब किसी के घर जाओ, तो अपनी आखों पर इतना काबू रखो, कि उनके सत्कार के अलावा उसकी कम या ना दिखिए, और जब किसी के घर से निकलो, तो अपनी जुवान पर काबू रखो, ताकि उसके घढ़ की इज्जद और राज दोनों सलामत रहे, पुद का अगर मान चाहो तो औरो का भी मान रखो, कहने को अगर जीब मिली है तो सुनने को भी कान रखो, ये दो बाते अपने अंदर पैदा कर लो, एक तो चुप रहना और दूसरा माप करना, क्योंकि चुप रहने से बहदर कोई जवाब नहीं और माप कर देने से बहदर क कोई सजा नहीं, जिन्दगी में कभी भी अपने हुनर पर घमंड मत करना, क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है, तो अपने ही वजन से डूब जाता है, जीवन में तीन लोगों को कभी मत बोलना, मुसीबत में साथ देने वालों को, मुसीबत में साथ छोड़ देने वालों को, और मुसीबत में डालने वालों को, अपने दूस्मन को हजार मौका दो कि वो आपका दोस्त बन जाए पर अपने दोस्त को एक भी मौका मत दो कि वो आपका दूस्मन बन जाए दूसरों पर हसने से बहतर है खुद पर हसो क्योंकि दूसरों पर हसने से अहंकार बढ़ता है और खुद पर हसने से आंकार टूकता है किसी की बुढाई करने से पहले कम से कम सव बार सोचो तोंकि बुढाईयां हमारे अंदर भी है और जुवान दूसरों के पास भी है लोग किसी का दिया हुआ साथ तो भूल जाते हैं लेकिन किसी का दिया हुआ धोखा कभी नहीं भूलते सब रिष्टों को परक लिया पर नतीजा एक ही निकला कि जरूरते ही सब कुछ है, रिष्टे तो कुछ भी नहीं मिली थी जिंदगी किसी के काम आने के लिए पर वक्त बीत रहा है कागज के टुकड़े कमाने के लिए जिंता इतनी कीजिये कि काम हो जाए पर इतनी नहीं कि जिंदगी तमाम हो जाए कोई नामुम्कीन सी बात को मुम्कीन करके दिखा खुद पहचान लेगा जमाना भीर से तु अलग चल कर दिखा भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदि सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती अपना गम सोच समझ कर बाटना चाहिए दुन्या में क्योंकि हमदर्द कम और सरदर्द ज्यादा मिलते हैं चार दिन भी कोई दूसरा निभा नहीं सकता जो किरदार बाप पुरी जिन्दगी निवाता है खुद को हमेशा ODP की तरह बनाओ ताकि कोई दूसरी बार आपका इस्तिमाव ना कर सके परवाह करने की आदब ने तो परेसान कर दिया अगर बे परवाह होते तो सुकून बहुत होती जिन्दगी में अगर आपको कोई याग नहीं कर पाता तो आप कर लीजिए रिष्टे हैं कोई मुकावला थोड़े ही है ताकत की जरूरत तब होती है जब कुछ बुड़ा करना हो वरना दुनिया में सब कुछ पाने के लिए प्यार ही काफी है पानी से जुदा होकर मचलिया मर जाती है क्योंकि उन्हें नहीं मालुम था कि किसी की नजदेकिया पहले आदत, फिर जरूरत और फिर जिंदगी बन जाती है सेर और हीरन के बीच दोड़ में कई बार हीरन जीत जाता है क्योंकि सेर भोजन के लिए दौरता है और हीरन जीवन के लिए कभी हार नहीं मानती यह बुडाई की आदत है और जो कभी हारती ही नहीं वह अच्छाई की ताकत है अकड सब्द में कोई मात्रा नहीं है पढ़िया अलग-अलग महत्रा में हर इंसान में मौजूद है छाता लगाने का यह मतलब नहीं कि आप बच गए पानी से दुबाने वारा पानी सीर से नहीं पैर से आता है हरोसा करते वक्त होशियार रहिए क्योंकि फिटकिरी और मिस्री एक जैसे ही नजर आते है दिल की खामोशी पर मत जाओ दोस्त राक के नीचे अकसर आग दबी होती है कास लोग समझ जाए कि रिष्टे एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए बनाये जाते है एक दूसरे का इस्तिमाल करने के लिए नहीं जो कदर नहीं करते उनके लिए लोग रोते हैं और जो हर किसी की कदर करते हैं उन्हें लोग अकसर रुलाते हैं गंगा में डुबकी लगा कर तिर्थ किये हजार इनसे क्या होगा अगर बदले नहीं विचार आज रोटी के पीछे भागता हूँ तो याद आता है मुझे रोटी खिलाने के लिए कभी मा मेरे पीछे भागती थी जुकने से रिस्ता गहरा हो तो जुक जाओ पर हर बार आपको ही जुकना परे तो रुक जाओ एक दूसरे के बाड़े में बोलने के वजा है अगर हम एक दूसरे से बोले तो बहुत सारी गलत फाविया दूर हो जाएंगे आँख संसार की हर चीज देखती है मगर आँख के अंदर कुछ चला जाए तो उसे नहीं देख पाती है ठीक उसी तरह मनुष से दूसरे की बढ़ाईया तो देखता है पर अपने भीतर बैठी बढ़ाईया उसे दिखाई नहीं देती